लीजिए दोस्तों, यहां पर आ चुका है आपके लिए बड़ा अपडेट। SSC GD constable की एक बड़ी भर्ती का अनाउंसमेंट कर दिया गया है और ऐसे में जो इसके ऑनलाइन आवेदन है वो भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताएंगे किस तरीके से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे और इसके अलावा बहुत बड़ी खबर आ रही है कि परीक्षा में हुआ है बड़ा बदलाव, क्या भर्ती में बदलाव देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर आपके फॉर्म भरने में कोई गलती हो गई है तो किस तरीके से आप इसमें हुई गलती को सुधार कर पाएंगे। कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। अगर आपको जानकारी पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi सिंह और आप देख रहे हैं talk with Ravi YouTube channel. चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप भी SSC GD constable में फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो देखिए उसके लिए सबसे पहले आपके पास एसएससी में एक रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अगर आप एसएससी में पहली बार फॉर्म अप्लाई करने के लिए आते हैं तो सबसे पहले जैसे आप एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो यहां पर आपको राइट साइड में एक लॉगिन का सेक्शन मिलेगा और लॉगिन के सेक्शन में आने पर आप जैसे यहां पर नीचे आते हैं तो नीचे आने पर यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर नाउ का, यानी कि सबसे पहले आप एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट में आकर अपना एक रजिस्ट्रेशन करेंगे। ध्यान रखने वाली बात यह है कि एसएससी में रजिस्ट्रेशन केवल वन टाइम होता है, यानी कि केवल एक रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा। और अगर आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, अगर इसमें कोई गलती हो जाती है रजिस्ट्रेशन करने में तो फिर आप इसमें कोई सुधार भी नहीं कर पाएंगे और आपका गलत डेटा के साथ में सारे फॉर्म अप्लाई किए जाएंगे। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि रजिस्ट्रेशन जब भी आप करेंगे एसएससी में तो ध्यान से एकदम क्लियर और कंप्लीट जानकारी, एकदम सही जानकारी आपको हमेशा भरनी है। अब देखिए, जब आपका एसएससी में एक रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो एक बार रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको दो चीजें प्राप्त हो जाती हैं। पहला होता है आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर और दूसरा होता है आपका एक पासवर्ड। या फिर अगर आप पहले से अपना रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं एसएससी में तो आपके पास एक रजिस्ट्रेशन नंबर और एक पासवर्ड आपको प्राप्त होता है। अब जैसे वो दोनों चीज़ें आपके पास आ जाती हैं, वापस से जैसे आप एसएससी के साइड में आते हैं तो यहां पर आने के बाद आपको एक सेक्शन मिलता है लॉगिन करने का, कुछ इस प्रकार का। तो जो ये लॉगिन का सेक्शन होता है, यहां पर आपको दो चीज़ें फिल करके अपनी प्रोफाइल को लॉगिन करना है। पहला जो आपके पास आपका यूजर नेम है यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर है, उसे आपने यहां फिल करना है। दूसरा जो आपका पासवर्ड बनाया हुआ है उसे आपने यहां नीचे फिल करना है। अब जैसे आप यहां पर फिल करते हैं उसके बाद आप नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का एक कैप्चा देखने को मिलेगा और उस कैप्चा को आपने यहां पर जो ये बॉक्स मिलता है यहां पर लाकर फीड कर देना है। जो भी कैप्चा यहां पर आपको मिलेगा उसे आपने यहां लाकर फीड करना है। उसके बाद जो ये लॉगिन का बॉक्स आपको देखने को मिलेगा, आपको सिंपली इस लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करके जो आपका प्रोफाइल होगा उसे आपने लॉगिन कर लेना है। यहां पर जरा मैं आपको कंफर्म करता हूं कि जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो रजिस्ट्रेशन करने में आपका जो पूरा डिटेल्स होता है, आपकी क्वालिफिकेशंस, आपके एड्रेस और जितना भी डिटेल्स आपका होता है वो सारा का सारा आपका फीड हो जाता है। तो चलिए यहां पर हम एक प्रोफाइल को लॉगिन करके आपको दिखा देते हैं कि लॉगिन करने के बाद आपका जो प्रोफाइल है वो किस प्रकार का दिखता है।
जैसे आपका प्रोफाइल ओपन हो जाता है तो उसमें आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पर सबसे पहले तो आपको यहां पर अपना नाम देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं सेक्शन, यहां पर आपको नाम मिलेगा, चेंज पासवर्ड, लॉग आउट का ऑप्शन मिलेगा। अब इसके अलावा यहां पर latest notification, application history, modification registration और रिजल्ट एंड मार्क्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका पहले से कोई रजिस्ट्रेशन है और उस रजिस्ट्रेशन में कोई गलती कर दी है अगर आपने, तो SSC GD कांस्टेबल का जो आपका फॉर्म है वो अप्लाई करने से पहले सबसे पहले आपको मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन के इस ऑप्शन पर आना है और यहां पर क्लिक करके आपको अपने रजिस्ट्रेशन को मॉडिफाई कर लेना है, यानी कि उसे सही कर लेना है और उसके बाद आपको सबमिट करके फिर फॉर्म अप्लाई करना है ताकि आपका जो डिटेल्स है वो भरे हुए फॉर्म में एकदम सही पहुंच सके। अगर आपका सब कुछ ठीक है तो आपको नीचे आना है और यहां पर आने के बाद आप देखेंगे कि आपको एक सेक्शन मिलेगा जो आपके SSC GD कांस्टेबल का ये पूरा सेक्शन होगा, जहां पर नीचे की तरफ आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। मैं आपको जूम करके दिखाता हूं। यहां पर यहां पर आपको कुछ सेक्शन देखने को मिलेंगे, जैसे आपका अप्लाई हो गया, प्रिंट हो गया, डाउनलोड ऑफलाइन चालान हो गया, payment, payment status, application history, double verification of payment का। तो अभी देखिए आपको सबसे पहले अप्लाई करना है अगर इस पर, तो आप यहां पर आसानी से क्लिक करके यहां पर अप्लाई कर पाएंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहां पर आपको डेट्स वगैरह दिखाई जाती हैं, ठीक है, कि कौन-कौन सी डेट को आपका यहाँ पर आ, आ, फीस पेमेंट लास्ट डेट क्या है, कब से फॉर्म स्टार्ट होंगे, सारा कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। इसके बाद आपको यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो बाकी जो भरा हुआ डिटेल्स आपके रजिस्ट्रेशन का होगा वो आपको पहले से ही यहाँ पर फिल मिलेगा। दो चार डिटेल्स होंगी, जैसे आपका फोटो अपलोड करना, आपका सिग्नेचर अपलोड करना, आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, और SSC GD कांस्टेबल है तो आपको यहाँ पर जो आपका प्रेफरेंसेस होता है पोस्ट का वो यहाँ पर भरना पड़ेगा। और इसके अलावा जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर है वो आपको तीन चूज करने पड़ेंगे। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि जो पहला एग्जामिनेशन सेंटर आप चूज करेंगे वो एग्जामिनेशन सेंटर उस सिटी में मिलने के 80% चांसेस होंगे कि जो आप पहले यहां पर सिटी सिलेक्ट करके भरेंगे एग्जामिनेशन सेंटर में, उसी सिटी के अंदर आपको 80% चांसेस होंगे कि आपका सेंटर रहेगा। बाकी आपके जो 15% चांसेस होंगे वो आपके सेकंड नंबर पे होंगे और बाकी बचे हुए 5% चांसेस आपके थर्ड वाले सिटी में जो होंगे जो आप फिल करेंगे यहाँ पर, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों, ये आप फिल कर लेंगे और फाइनल में जाकर आप एक प्रीव्यू एक बार अपने फॉर्म का चेक कर लेंगे और प्रीव्यू चेक करने के बाद अगर सब कुछ सही होता है फॉर्म में तो उससे आसानी से आप फाइनल सबमिट कर देंगे। सबमिट होने के बाद आप अगर, अगर फीस लगता है, अगर आप यहाँ पर जनरल कैंडिडेट या फिर ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पर फीस वगैरह लगता है, फीमेल का कोई भी फीस नहीं यहाँ पर लगता है, तो फिर आपका जो रिडायरेक्ट हो जाएगा फॉर्म, जैसे आप सबमिट करेंगे आपका पेमेंट सेक्शन पर आप आ जाएंगे, ठीक है ना। तो पेमेंट सेक्शन पर आकर जो भी आपका फीस लिया जा रहा है वो फीस आपको सबमिट करना है। और अगर आप चाहें तो फीस वगैरह बाद में भी यहाँ पर आकर डायरेक्ट तरीके से जो यहाँ पर सेक्शन मिलता है पेमेंट का, यहाँ पर क्लिक करके बाद में भी आप फीस को सबमिट कर सकते हैं, या फिर आप सीधा उसके बाद से फीस को सबमिट करेंगे और जैसे आप पेमेंट कंप्लीट करेंगे आपका, तो आपका कुछ ही टाइम के बाद जो पेमेंट है वो डन हो जाएगा। उसके बाद अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं तो ये ऑफलाइन का ऑप्शन है, ऑफलाइन चालान आप ले लीजिए और यहाँ से डाउनलोड करके सीधा जाकर बैंक में आप जमा कर दीजिए करो।
उसके बाद आपका पेमेंट कुछ टाइम के बाद डन हो जाएगा। नहीं होता है तो आप तुरंत यहाँ पर डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट पर क्लिक कीजिए और जो डिटेल्स है उसको सबमिट करके या जो क्लिक करने के लिए कहा जाए उसे क्लिक कर दीजिएगा। आपका पेमेंट जो है वो विद इन सेकेंड में यहाँ पर कंप्लीट कर दिया जाएगा। उसके बाद अब आपको अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर लेना है। पहले पेमेंट स्टेटस को चेक कर लीजिए कि आपका पेमेंट जो किया है वो सक्सेसफुल डन हो गया है या नहीं हुआ है, कहीं फेल तो नहीं हुआ है। उसके बाद अब आपका फाइनल चीज़ बनता है एप्लीकेशन स्टेटस। आपको एप्लीकेशन स्टेटस में आना है और यहाँ पर आने के बाद आपको अपनी एप्लीकेशन स्टेटस को एक बार चेक कर लेना है कि आपके एप्लीकेशन स्टेटस में फाइनल में लास्ट में जो लिखा मिलेगा कि एप्लीकेशन स्टेटस, तो वहां पर आपका प्रोविजनली एक्सेप्टेड या फिर सक्सेसफुली एक्सेप्टेड वगैरह कुछ लिखा आ रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं है इनकम्प्लीटेड लिखा तो नहीं आ रहा है। अगर आपका पेमेंट वगैरह फेल हो जाता है, कोई प्रॉब्लम्स होती तो वहां पर इनकम्प्लीट एप्लीकेशन लिखा आएगा, अदरवाइज आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुल वगैरह कुछ ऐसा लिखा आएगा। तो आप एक बार इसे जरूर चेक कर लीजिएगा। अब देखिए आपका जैसे फॉर्म भर जाता है उसके बाद आपको पता चलता है कि अब आपके फॉर्म में कोई प्रॉब्लम हो गई है, तो अब आप उसे अगर मॉडिफाई करना चाहते हैं, कोई फॉर्म भरने में गलती कर दी है तो उससे आप कैसे ठीक करेंगे। देखिए फॉर्म में हुई जो गलती होती है उसे ठीक करने के लिए अगर आप देखेंगे तो बाकी जितने भी भर्ती निकली है उसमें यहाँ पर एसएससी ने करेक्शन विंडो का डेट दिखाया था कि जो करेक्शन विंडो का डेट है वो आपका इतने तारीख को दिया जाएगा, दो दिन चलेगा, तीन दिन चलेगा, जो भी होगा। लेकिन SSC GD कांस्टेबल का जो यहाँ पर ये नोटिफिकेशन आया हुआ है या जो नोटिस आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर कहीं पर भी आपको ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि एसएससी आपको करेक्शन विंडो देगी नहीं, एसएससी आपको करेक्शन विंडो दे सकती है बिल्कुल। तो अगर फॉर्म में कोई गलती हो गई है तो अभी आप किसी और प्रकार से ठीक नहीं कर पाएंगे। हो सकता है कि जैसे ही यहाँ पर लास्ट का 10 दिन या 5 दिन बचे तो एसएससी की तरफ से एक नोटिस वगैरह जारी किया जाएगा और उस नोटिस में आपको एक डेट बताई दी, बता दी जाएगी। जैसे यहाँ पर एप्लीकेशन क्लोज होंगे, यानी कि आपका 1/12/2022 का लास्ट डेट है यहाँ पर। उसके बाद किसी भी दिन यानी कि 2 तारीख से या फिर 3 तारीख से या फिर 4 तारीख से हो सकता है कि एसएससी का जो करेक्शन विंडो है 2 दिनों के लिए ओपन किया जाए, जिसमें आप आसानी से अपने फॉर्म में किसी भी गलती को आसानी से सुधार कर पाएंगे। ठीक है, तो कोई भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है। कभी भी आप दूसरा फॉर्म अप्लाई मत कर दीजिएगा, अगर ऐसा करेंगे तो फिर आपके दोनों फॉर्म मल्टीपल एप्लीकेशन बनके रिजेक्ट हो जाएंगे। ठीक है ना, तो आप वेट कर लीजिए, एसएससी बीच में नोटिस निकाल सकता है, यहाँ पर पूरे चांस है यहाँ पर, और तब आपको करेक्शन विंडो का डेट क्लियर कर दिया जाएगा। दोस्तों इसकी एग्जामिनेशन में काफ़ी बड़ा आपको बदलाव देखने को मिल सकता है। हमने इसकी जो नोटिफिकेशन है ऑफिशियल उसे ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद सबसे पहले तो आप वैकेंसी देख लीजिए कि टोटल जो वैकेंसी है इसमें वो लगभग यहाँ पर है चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर वैकेंसी है यहाँ पर आप देखेंगे, जिसमें से जो पार्ट फर्स्ट में है वो चौबीस हज़ार दो सौ पाँच वैकेंसी है और बाकी एक सौ चौंसठ वैकेंसी जो है वो आपका पार्ट सेकंड में है। ठीक है, जो ग्रांड टोटल के एनसीबी की जो वैकेंसी है वो भी यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया है। तो टोटल वैकेंसी जो है आपका लगभग यहाँ पर चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर है। अब देखिए इसकी एग्जामिनेशन में थोड़ा सा बदलाव हुआ है।
आप देख सकते हैं ये ये जो बदलाव है ये पिछले साल भी हो सकता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको बदलाव एक बहुत बड़ा देखने को मिला है जो कि इसके एग्जाम में है और जिसे आपको जानना बहुत जरूरी है। तो चलिए मैं आपको बदलाव दिखा देता हूं एक बार। देखिए जो इसका एग्जाम आपने अभी तक जो एग्जाम्स दिए होंगे वो हो सकता है कि आपको 100 मार्क्स के देखने को मिले हैं, जिसमें से 100 क्वेश्चंस आते थे और एक क्वेश्चंस का सही करने पर आपको एक मार्क्स मिलता था। निगेटिव मार्किंग भी आपको दी जाती थी या कभी-कभी SSC GD में नहीं मिली है आपको, ठीक है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव हुआ है कि अभी देखिए यहाँ पर कह दिया गया कि जो आपका सीबीटी एग्जाम्स होगा यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा सीबीटी, ठीक है, तो उसमें आपको कुल मिलाकर 80 क्वेश्चंस मिलेंगे और 80 क्वेश्चंस में कैरिंग 2 मार्क्स ईच, यानी कि एक क्वेश्चंस अगर आप सही करेंगे तो उसके आपको 2 मार्क्स दिए जाएंगे। अगर आप यहां पर देखेंगे तो 4 पार्ट्स होंगे और 4 पार्ट्स में आपको हर एक क्वेश्चंस मतलब कि हर एक पार्ट का 20-20 क्वेश्चंस होगा, जिसमें से एक क्वेश्चंस का 2 मार्क्स होगा सही करने पर, यानी कि 40-40 मार्क्स के आपके क्वेश्चंस होंगे, यानी कि 160 मार्क्स का, ठीक है ना। मैं आपको बता दूं यहाँ पर 160 मार्क्स का आपका यहाँ पर पूरा पेपर होगा, 80 क्वेश्चंस होंगे टोटल, और जिसके लिए आपको 60 मिनट यानी कि 1 घंटे का समय दिया जाएगा। पहले आपको 90 मिनट्स का समय मिलता था जिसमें से आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करने होते थे, एक नंबर का क्वेश्चन होता था। तो अब आपको 60 मिनट में यानी कि 60 मिनट यानी कि 1 घंटे में अब आपको 80 क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और 160 मार्क्स का आपका पूरा यहां पर पेपर रखा जाएगा। अब देखिए निगेटिव मार्किंग भी आपको यहां देखने को मिलेगी। अगर आप देखेंगे तो यहां पर जो आपका निगेटिव मार्किंग होगा वो 0.50 मार्क्स का होगा, यानी कि अगर आप गलती करेंगे, एक क्वेश्चंस को गलत करेंगे तो आपका जो आधा मार्क्स है वो यहां पर काट लिया जाएगा, यानी कि 1/4 आपका निगेटिव मार्किंग यहां पर रखा गया है। बाकी यहां पर आप देख लेंगे जो आपका पेपर होगा क्वेश्चन पेपर, वो आपका हिंदी और इंग्लिश दो लैंग्वेज में केवल होगा। आपका जो आ, स्टेट लैंग्वेज है उसमें आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पर जो पेपर है वो हिंदी इंग्लिश या किसी एक में भी आपको करना पड़ेगा वहां पर, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं कि बहुत बड़ा बदलाव यहाँ पर देखने को आपको मिला हुआ है। उम्मीद है कि आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और एसएससी भर्ती के रिगार्डिंग से सटीक और ऐसी ही अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और अब मिलते हैं दोस्तों हम एक नए वीडियो में, ताकि आप तक से सटीक अपडेट पहुंचती रहे। तो वेट कीजिए, मिलते हैं जल्द ही एक और नए वीडियो में।